Hello friends, आप सभी का स्वागत है आपके अपने ही YouTube channel LGR study में। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जान रहे हैं कि इस वीडियो सीरीज में हम लोग क्लास टेंथ यानी कि मैट्रिक बोर्ड एग्जाम के बेहतर तैयारी के लिए सामाजिक विज्ञान यानी कि social science के महत्वपूर्ण objective question का चैप्टर वाइज तैयारी करते हैं। आपको बता दें कि आज यह इस वीडियो सीरीज का अट्ठारह नंबर वीडियो है। social science के महत्वपूर्ण objective question के लिए सत्रह वीडियो ऑलरेडी हम अपलोड कर चुके हैं। तो जो लोग अभी तक इस सभी सत्रह वीडियो को नहीं देखे हैं तो आप इस चैनल के प्ले लिस्ट में जाकर के जरूर देख लीजिएगा, क्योंकि यह सभी वीडियो आपके एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो चलिए दोस्तों, आज का वीडियो शुरू करते हैं। जैसा कि आप सभी जान रहे हैं कि इतिहास और भूगोल के सभी महत्वपूर्ण objective question का चैप्टर वाइज तैयारी हम आप लोगों को करवा चुके हैं और अभी हम लोग जो है राजनीतिक विज्ञान यानी कि पॉलिटिकल साइंस में पढ़ाई कर रहे हैं और पॉलिटिकल साइंस का दो चैप्टर आपका कंप्लीट हो चुका है। तो आज का जो यह वीडियो है इसमें दोस्तों हम लोग जो है पॉलिटिकल साइंस का जो तीसरा चैप्टर है जिसका नाम है लोकतंत्र में प्रतिस्पर्धा एवं संघर्ष, इस चैप्टर से रिलेटेड सभी महत्वपूर्ण क्वेश्चन को आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं। काफ़ी महत्वपूर्ण सेशन होने वाला आप लोगों के लिए, तो लास्ट तक जरूर देखिएगा, एक भी क्वेश्चन को स्किप नहीं कीजिएगा। चलिए जो है यहाँ पर हम लोग फर्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन के द्वारा पूछा जा रहा है कि वर्ष उन्नीस सौ पचहत्तर भारतीय राजनीति में किस लिए जाना जाता है। उन्नीस सौ पचहत्तर जो है भारतीय राजनीति में किस कारणों से जाना जाता है, यह आपको बताना है। तो एक का आपका सी ऑप्शन जो है सही होगा। याद रखेंगे कि देश के अंदर आपातकाल लागू हुआ था उन्नीस सौ पचहत्तर में, देश के अंदर आपातकाल लागू हुआ था, जिसके कारण उन्नीस सौ पचहत्तर जो है भारतीय राजनीति में याद किया जाता है, या फिर आप इससे कह सकते हैं कि यह इसलिए जो है जाना जाता है। ठीक है, नेक्स्ट हम लोग देखेंगे दो नंबर महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, पूछा जा रहा है कि भारतीय लोकतंत्र में सत्ता के विरुद्ध जनाक्रोश किस देश के किस दशक से प्रारंभ हुआ। यहाँ पर आपको समझना है क्वेश्चन को, बोला जा रहा है कि भारतीय लोकतंत्र में सत्ता के विरुद्ध, सत्ता जो होता है जैसे आप सभी समझते हैं कि जिसके भी सरकारें बनती है उसके हाथों में सत्ता जाता है तो उसको हम कहते हैं सत्ता। तो सत्ता के विरुद्ध जनाक्रोश, जनाक्रोश मतलब जो जन का आक्रोश था किस दशक में प्रारंभ हुआ, मतलब बहुत सारे लोग सत्ता के जो है होर में कूद पड़े, मतलब सभी को सत्ता चाहिए, बहुत सारे जनता भी जो है चुनाव लड़ने लगी है, किस दशक में जो है प्रारंभ हुआ था। तो दो का यहाँ पर आपका बी ऑप्शन सही होगा। याद रखेंगे उन्नीस सौ सत्तर के दशक में जो है लोगों का एकदम जो है झुकाव बढ़ गया किसके तरफ, तो सत्ता के इस तरफ की हम भी नेता बनेंगे तो हम भी नेता बनेंगे, इस तरह का जो माहौल है उन्नीस सौ सत्तर में देखने को मिला था। नेक्स्ट आप देखेंगे तीन नंबर महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, जो है पूछा जा रहा है कि बिहार में संपूर्ण क्रांति का नेतृत्व निम्नलिखित में से किसने किया। संपूर्ण क्रांति का नेतृत्व किसके द्वारा किया गया? ए ऑप्शन है मोरारजी देसाई, बी ऑप्शन है नीतीश कुमार, सी ऑप्शन है इंदिरा गांधी और डी ऑप्शन है जयप्रकाश नारायण। तो यहाँ पर तीन का आपका जो डी ऑप्शन है बिल्कुल ही सही होगा, याद रखेंगे जयप्रकाश नारायण यहाँ पर आपका बिल्कुल ही सही आंसर होगा। जिस क्वेश्चन का आंसर आपको पहले से पता हो तो कमेंट में लिखते जाइएगा, जैसे चार का बी, पाँच का सी, इस तरह से लिखते जाइएगा तो इससे आपका कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ेगा, पता चलेगा कि आप लोग कितना पहले से जान रहे थे। नेक्स्ट आप चार नंबर क्वेश्चन को देखिए, पूछा जा रहा है कि भारत में 1977 में हुए आम चुनाव में किस पार्टी को बहुमत मिला। बहुमत मिलने का मतलब है कि किस पार्टी ने जो है जीत हासिल किया था। कब? तो 1977 में जब भारत में आम चुनाव हुआ था उस टाइम पर किस पार्टी को बहुमत मिला, मतलब किस पार्टी ने जीत हासिल किया था। तो चार का यहाँ पर आपका बी ऑप्शन सही होगा, याद रखेंगे जनता पार्टी को। किस पार्टी को? जनता पार्टी को बहुमत मिला था। कब? तो याद रखिएगा 1977 ईस्वी में। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे पाँच नंबर क्वेश्चन है, चिपको आंदोलन निम्नलिखित में से किससे संबंधित हैं? पहला जो आपका ऑप्शन है कि पेड़ काटने के विरोध से, दूसरा है आर्थिक शोषण की मुक्ति से, तीसरा है शराबखोरी के विरुद्ध आवाज से, चौथा है कांग्रेस पार्टी के विरोध से। तो यहाँ पर आपका पाँच का जो सही आंसर होगा वो ए होगा, यानी कि जो चिपको आंदोलन है, चिपको आंदोलन जो है पेड़ काटने के विरोध से है। मतलब लोग जो है पेड़ काटने के विरोध में एक आंदोलन चलाए थे जिसका नाम था चिपको आंदोलन। और इसका नाम चिपको आंदोलन इसलिए पड़ा क्योंकि आपको बता दें रैनी नाम का एक जो है गांव है जहां पर जो है ठेकेदार ने जंगल को काटने के लिए आया तो वहां की महिलाएं जो है सब पेड़ में चिपक गई, पेड़ को जो है चिपक गई, पेड़ को पकड़ ली और बोली कि अगर पेड़ को काटना है तो तुम पहले मुझे काटो तब पेड़ को काटना। और पेड़ में चिपक करके उस लोगों को बाधित किया, उसे पेड़ नहीं काटने दिया। इसी कारण से इसका नाम पड़ा चिपको आंदोलन। तो ये ए ऑप्शन आपका बिल्कुल ही सही होगा, पेड़ काटने के विरोध से है। नेक्स्ट आप देखेंगे सिक्स नंबर महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, पूछा जा रहा है कि दलित पैंथर्स के कार्यक्रम में निम्नलिखित कौन संबंध <clears throat> संबंधित नहीं है। दलित पैंथर के कार्यक्रम से निम्नलिखित में से कौन सा जो चीज़ है वो संबंधित नहीं है, यह आपको बताना है। तो छः का यहाँ पर आपका ए ऑप्शन सही होगा, याद रखेंगे जाति प्रथा का उन्मूलन जो है इसमें संबंधित नहीं है, किससे? तो दलित पैंथर्स से। नेक्स्ट आप देखेंगे सात नंबर क्वेश्चन है, पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में कौन भारतीय किसान यूनियन के नेता थे? भारतीय किसान यूनियन के नेता निम्नलिखित में से कौन थे, यह आपको बताना है। तो सात का सी ऑप्शन आपका बिल्कुल ही सही होगा, याद रखेंगे कि महेंद्र सिंह टिकैत जो हैं ये क्या थे, तो भारतीय किसान यूनियन के नेता थे। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे आठ नंबर क्वेश्चन को। आठ नंबर क्वेश्चन के द्वारा पूछा जा रहा है कि तारी विरोध आंदोलन निम्नलिखित किस प्रांत में शुरू किया गया? ताड़ी विरोध आंदोलन जो है किस प्रांत में शुरू किया गया था सबसे पहली बार, यह आपको बताना है। तो आठ का सी ऑप्शन आप याद रखेंगे, आंध्र प्रदेश में ताड़ी विरोध आंदोलन सबसे पहली बार जो है शुरू किया गया था। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे नौ नंबर क्वेश्चन है, पूछा रहा कि नर्मदा घाटी परियोजना किस राज्य से संबंधित है? नर्मदा घाटी परियोजना किस राज्य से संबंधित है? तो नौ का डी ऑप्शन आप याद रखेंगे, गुजरात, महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश से संबंधित है। कौन? तो नर्मदा घाटी परियोजना। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं दस नंबर क्वेश्चन के द्वारा पूछा जा रहा है कि सूचना के अधिकार आंदोलन की शुरुआत कहाँ से हुई? सूचना के अधिकार आंदोलन की शुरुआत कहाँ से हुई? राजस्थान से, दिल्ली से या फिर तमिलनाडु या फिर बिहार से। तो यहाँ पर आपका दस का जो सही आंसर होगा वो ए होगा। याद रखेंगे कि राजस्थान से सूचना के अधिकार आंदोलन का शुरुआत किया गया था। आगे बढ़ने से पहले आपको बता दें कि मैट्रिक बोर्ड एग्जाम के बेहतर तैयारी के लिए अगर अभी तक आप हमारे मोबाइल ऐप को डाउनलोड नहीं किए हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको हमारे मोबाइल ऐप का लिंक मिल जाएगा, वहां से जरूर जो है डाउनलोड कर लीजिएगा। दो मोबाइल ऐप है और जो लोग पहले से डाउनलोड करके रखे हैं उसको अपडेट कर लीजिएगा, काफ़ी वहाँ पर आप लोगों को फ़ायदा मिलेगा। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं जो आपका ग्यारह नंबर क्वेश्चन है, पूछा रहा है कि सूचना के अधिकार संबंधित कानून कब बना? यह कानून जो है कब बना था सूचना के अधिकार से संबंधित? तो ग्यारह का बी ऑप्शन आपका जो है सही होगा, याद रखेंगे 2005 में जो है यह कानून बना था। नेक्स्ट आप देखेंगे यहाँ पर आप बारह नंबर क्वेश्चन को पूछा रहा है कि नेपाल में सप्तदलीय संगठन का मुख्य उद्देश्य क्या था? नेपाल के अंदर जो है सप्तदलीय संगठन, सात दल, सप्त मीन्स होता है सात और दलीय मीन्स दल होता है, ठीक है। तो सप्तदलीय मतलब वह सात दल का एक गठन बना, उसका मुख्य उद्देश्य क्या था? सात दल मिल करके क्या करना चाहते थे, उसका उद्देश्य क्या था, किसका? तो सप्तदलीय संगठन का। तो बारह का जो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा वो बी होगा। याद रखेंगे कि लोकतंत्र की स्थापना करना। पहले आपको बता दें कि 2000 ईस्वी से पहले नेपाल में लोकतंत्र की स्थापना नहीं हुई थी, मतलब वहाँ पर लोकतंत्र नहीं थी। हमारे यहाँ लोकतंत्र उन्नीस सौ सैंतालीस में ही हो गया, उन्नीस सौ सैंतालीस से पचास के बीच में, लेकिन 2000 ईस्वी तक भी नेपाल में राजशाही ही था, राजा का ही शासन था। तो सप्तदलीय जो संगठन थे उसका मुख्य का, काम था कि भाई हमें क्या करना है, लोकतंत्र स्थापित करना है। कहाँ पर? तो नेपाल के अंदर। नेक्स्ट आप देखेंगे तेरह नंबर क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि बोलीविया में जन संघर्ष के मुख्य कारण थे। बोलीविया के अंदर, बोलीविया जगह का नाम है, तो बोलीविया में जो जन संघर्ष हुआ, लोगों में संघर्ष हुआ, इसका मुख्य कारण क्या था? तो तेरह का ए ऑप्शन आप याद रखेंगे, पानी की कमी में वृद्धि वो लोग करना चाहते थे, जो जनता लोग थे वहाँ के। सो नेक्स्ट आप देखेंगे चौदह नंबर क्वेश्चन है कि श्रीलंका कब आज़ाद हुआ? तो आपको बता दें कि चौदह का जो सही आंसर होगा वो बी होगा, याद रखेंगे 1948 ईस्वी में श्रीलंका आज़ाद हुआ था। और आपको बता दें कि हम लोग उन्नीस सौ सैंतालीस में तो मतलब एक साल के बाद जो है श्रीलंका को आज़ाद किया गया था। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे पंद्रह नंबर क्वेश्चन है, पूछा जा रहा है कि राजनीतिक दल का आशय है, मतलब राजनीतिक दल कहने से क्या मतलब है, राजनीतिक दल क्या होता है? अफसरों का समूह होता है, या फिर सेनाओं की के समूह को कहते हैं, या फिर व्यक्तियों के समूह से, या फिर किसानों के समूह से। तो या तो राजनीतिक दल न तो अफसर का समूह होता है, न ही सेनाओं का समूह होता है, न ही किसानों का समूह होता है, यह होता है व्यक्तियों के समूह, मतलब एक सिंपल आम नागरिकों का यह क्या होता है, समूह होता है। कौन? तो राजनीतिक दल। जैसे आपके यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जदयू है, इसके बाद जो है आप देख सकते हैं कि राजद है, भाजपा है, कांग्रेस, ये सभी जो है वो राजनीतिक दल हैं। नेक्स्ट आप देखेंगे सोलह नंबर क्वेश्चन है, पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित कौन सा प्रमुख उद्देश्य प्रायः सभी राजनीतिक दलों का होता है? सभी राजनीतिक दल का जो है प्रमुख उद्देश्य प्रायः क्या होता है, वो लोग किस उद्देश्य से आगे बढ़ते हैं? तो सोलह का यहाँ पर आपका ए ऑप्शन से होगा, याद रखेंगे सत्ता प्राप्त करना, मतलब अपना चुनाव जीतना ही उन लोगों का क्या होता है मुख्य उद्देश्य होता है, पहला उद्देश्य। फिर आगे जो भी विकास करे या फिर ना करे वो तो उनके हाथों में होता है। नेक्स्ट सत्रह नंबर क्वेश्चन है कि राजनीतिक दलों की नींव सर्वप्रथम किस देश में पड़ी? मतलब सबसे पहले राजनीतिक दल किस देश में जो है बनना शुरू हुआ, सबसे पहले राजनीतिक दल किस देश में बना? तो यहाँ पर सत्रह का ए ऑप्शन याद रखेंगे ब्रिटेन में, जिसको हम लोग इंग्लैंड भी बोलते हैं। ब्रिटेन में ही सबसे पहले राजनीतिक दल का नींव रखा गया था। नेक्स्ट आप देखेंगे अठारह नंबर क्वेश्चन है, पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से किसे लोकतंत्र का प्राण माना जाता है? लोकतंत्र का प्राण कहने का मतलब है कि अगर वह नहीं होगा तो लोकतंत्र नहीं होगा। तो किसको हम लोकतंत्र का प्राण मानते हैं? आ, सरकार को या फिर संविधान को, राजनीतिक दल को, या फिर न्यायपालिका को। तो अठारह का यहाँ पर आपका डी ऑप्शन याद रखेंगे, राजनीतिक दल प्राण है किस चीज़ का? तो लोकतंत्र का, क्योंकि राजनीतिक दल है तो लोकतंत्र चल रहा है, और राजनीतिक दल नहीं होगा तो लोकतंत्र नहीं चलेगा, क्योंकि अगर जब राजनीतिक दल ही नहीं होगा तो चुनाव कैसे होगा, यह भी आप समझ सकते हैं। नेक्स्ट आप देखेंगे उन्नीस नंबर क्वेश्चन को। उन्नीस नंबर क्वेश्चन है, पूछा रहा कि निम्नलिखित कौन सा कार्य राजनीतिक दल का नहीं, दल नहीं करता है? कौन ऐसा कार्य है जो राजनीतिक दल नहीं करता है? तो चुनाव लड़ना, चुनाव तो लड़ता ही है, सरकार की आलोचना करना, सरकार की आलोचना भी करते हैं, प्राकृतिक आपदा में राहत कार्य, ये भी राहत कार्य भी किया जाता है राजनीतिक दल के द्वारा, लेकिन अफसरों की बहाली संबंधी कार्य यह जो है राजनीतिक दल का काम नहीं है। अफसर का बहाली करना राजनीतिक दल का काम नहीं होता है। नेक्स्ट आप देखेंगे जो यहाँ पर आपका बीस नंबर क्वेश्चन है, बीस नंबर क्वेश्चन के द्वारा जो है यहाँ आपसे पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित कौन सा विचार लोकतंत्र में राजनीतिक दल, दलों से मेल नहीं खाता है? कौन सा ऐसा विचार है जो राजनीतिक दल के बारे में सही नहीं है? तो आप सी ऑप्शन याद रखेंगे, that means देश के विकास के लिए सरकारी नीतियों का राजनीतिक दल बाधा उत्पन्न करती है। सरकारी नीतियों में राजनीतिक दल बाधा उत्पन्न करती है, ऐसी बात नहीं है। विकास के क्षेत्र में कभी भी जो है राजनीतिक दल बाधा उत्पन्न नहीं करती हैं, तो यह आपका जो है यह मेल नहीं खाता, सी ऑप्शन आप याद रखेंगे। नेक्स्ट हम देखेंगे 21 नंबर क्वेश्चन है, पूछा जा रहा है कि किस देश में बहुदलीय व्यवस्था नहीं है। ये बहुदलीय व्यवस्था क्या होता है? एक से अधिक दल जिस देश में होता है उसे कहते हैं हम बहुदलीय व्यवस्था। जैसे भारत के अंदर आप देखते हो कि एक से अधिक राजनीतिक पार्टियां हैं, यहाँ पर कोई एक पार्टी ही चुनाव नहीं लड़ती है, बहुत सारे पार्टी के द्वारा चुनाव यहाँ पर क्या किया जाता है, लड़ा जाता है। इसका मतलब भारत में बहुदलीय व्यवस्था है। तो यहाँ पर आपको बताना है कि किस देश में बहुदलीय व्यवस्था नहीं है। तो इक्कीस का जो सही आंसर होगा वो डी होगा, याद रखेंगे ब्रिटेन में। ब्रिटेन में बहुदलीय व्यवस्था नहीं है, बस एक ही दल वहाँ पर प्रत्येक साल चुनाव लड़ती है और तो लड़ती उसका लड़ने का कोई फायदा ही नहीं है, वो तो हमेशा जीत ही होता होगा। बाईस नंबर क्वेश्चन है कि गठबंधन की सरकार बनाने की संभावना किस प्रकार की दलीय व्यवस्था में होती है। तो आप सभी को पता होना चाहिए कि जब कभी भी गठबंधन होगा तो अकेले गठबंधन संभव नहीं है। गठबंधन में आपका कम से कम दो या दो से अधिक पार्टी का होना जो है ज़रूरी है। तो एक दलीय व्यवस्था में गठबंधन नहीं हो सकता, दो दलीय व्यवस्था में तो गठबंधन हो जाएगा तो फिर चुनाव होगा ही नहीं। तो बहुदलीय व्यवस्था में जहाँ पर बहुत सारे दल हो वहाँ पर गठबंधन किया जाता है। दो या फिर तीन, दो से अधिक दल क्या करती है, एक तरफ चुनाव लड़ती है और ये दो या दो से दल उधर अपना क्या करती है, एक तरफ चुनाव लड़ती है। तो बाईस का यहाँ पर सी ऑप्शन सही होगा, यानी कि गठबंधन का जो व्यवस्था है वो आप बहुदलीय व्यवस्था में कर सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट आप देखेंगे तेईस नंबर क्वेश्चन है, पूछा जा रहा है कि किसी भी देश में राजनीतिक स्थायित्व के लिए निम्नलिखित क्या आवश्यक नहीं है। अगर आप राजनीति को बनाए रखना चाहते हैं तो निम्नलिखित में से कौन सा चीज़ जो है वो आवश्यक नहीं है। तो तेईस का यहाँ पर डी ऑप्शन सही होगा, याद रखेंगे सरकार द्वारा विरोधी दलों का नज़रबंद करना यह क्या है, आवश्यक नहीं है। नेक्स्ट आप देखेंगे चौबीस नंबर क्वेश्चन है, पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित कौन सी चुनौती राजनीतिक दलों की नहीं है। मतलब कौन सा काम जो है राजनीतिक दल नहीं करता या फिर उसका वो काम नहीं होता, चुनौती उसका नहीं होता है। तो चौबीस का यहाँ पर आप डी ऑप्शन जो है याद रखेंगे, जैसा कि आप देख सकते हैं कि हल्का ऊपर कर देते हैं। डी ऑप्शन में बोला जा रहा है कि विपरीत सिद्धांत रखने वाले राजनीतिक दलों से गठबंधन करना यह काम नहीं होता है, क्योंकि आप गठबंधन जब कभी भी करते हैं तो आप अपने सिद्धांत वाले लोगों से अब या फिर उस पार्टी से करते हैं जो आपके सिद्धांत पर चल रहा हो। विपरीत सिद्धांत वाले लोगों से आप गठबंधन करने से कोई फायदा ही नहीं है। 25 नंबर क्वेश्चन है कि दल बदल कानून निम्नलिखित किस ला, आ, किस पर लागू होता है? निम्नलिखित में से किस पर लागू होता है कौन चीज़? तो दल बदल कानून। तो 25 का यहाँ पर आपका ये ऑप्शन सही होगा, याद रखेंगे सांसदों और विधायकों पर जो है दल बदल कानून लागू होता है, वो दल बदल सकते हैं, इस दल से उस दल में, उस दल से उस दल में जा सकते हैं। नेक्स्ट है यहाँ पर आपका 26 नंबर क्वेश्चन के द्वारा पूछा जा रहा है कि राजनीतिक दलों को मान्यता और उसका चिन्ह किसके द्वारा प्रदान किया जाता है। जब कोई भी राजनीतिक पार्टी स्थापना की जाती है तो उसका जो है मान्यता और चुनाव चिन्ह किसके द्वारा प्रदान किया जाता है, मतलब किसके द्वारा चुनाव चिन्ह उसे दिया जाता है। तो 20 का जो है यहाँ पर सॉरी यहाँ पर जो है 26 का जो सही आंसर होगा वो सी होगा, याद रखेंगे निर्वाचन आयोग के द्वारा। किसके द्वारा? निर्वाचन आयोग के द्वारा जो है मान्यता दिया जाता है और उसको चुनाव चिन्ह दिया जाता है। आप अपने मन से कोई भी चुनाव चिन्ह नहीं रख सकते हैं। नेक्स्ट है यहाँ पर आपका 27 नंबर क्वेश्चन के द्वारा पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित कौन राष्ट्रीय दल नहीं है। राष्ट्रीय दल कौन सा जो है नहीं है, तो 27 का सी ऑप्शन याद रखेंगे, लोक जनशक्ति पार्टी जो है वो राष्ट्रीय दल नहीं है। राष्ट्रीय दल कौन होता है? जो पूरे देश के अंदर चुनाव लड़ता है उसको हम कहते हैं राष्ट्रीय दल। लेकिन जो लोक जनशक्ति पार्टी है जिसको हम लोजपा भी कहते हैं और इसका चुनाव चिन्ह बंगला छाप है, आप सभी को पता होना चाहिए। नेक्स्ट आप देखेंगे 28 नंबर क्वेश्चन के द्वारा यहाँ जो है आपसे पूछा जा रहा है कि जनता दल, जिसको जनता दल यूनाइटेड, ठीक है, जनता दल यूनाइटेड पार्टी का गठन कब हुआ था, जिसको हम लोग जदयू भी कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर 28 का जो आपका सही आंसर होगा वो आपका बी होगा, डैट मीन्स उन्नीस सौ निन्यानवे ईस्वी में हुआ था। जदयू का पूछे या ना पूछे ये आपका पूछने की कम संभावना, लेकिन कांग्रेस पार्टी का पूछेगा अठारह सौ पचासी, आप याद रखेंगे कांग्रेस पार्टी का जो स्थापना दिवस है कब है, अठारह सौ पचासी। और ये भारत की सबसे पहली पार्टी है, ये सबसे पहली पार्टी है, मतलब इससे पहले कोई भी पार्टी नहीं हुआ करती थी भारत में। अगर ये पूछ दिया जाए कि भारत की सबसे पहली पार्टी कौन है तो कांग्रेस पार्टी, स्थापना कब हुआ तो अठारह सौ पचासी, आप याद रखेंगे। नेक्स्ट आप देखेंगे उनतीस नंबर क्वेश्चन है, पूछा जा रहा है कि गठबंधन सरकार की पकड़ प्रशासन पर होती है, तो यहाँ पर उनतीस का आपका बी ऑप्शन होगा, ढीली होती है, क्योंकि गठबंधन सरकार में दो सरकारें होती है तो वो कुछ बोलेगा दूसरा कुछ बोलता है, तो इस तरह से आप समझ सकते हैं। नेक्स्ट आप देखेंगे तीस नंबर क्वेश्चन के द्वारा पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में किसे विशेष राज्य का दर्जा प्राप्त है। तो देखिए यहाँ पर आपका जितना भी ऑप्शन है इस ऑप्शन के अनुसार आपको बता दें कि पहले जम्मू कश्मीर को था, लेकिन अब इसका विशेष राज्य का दर्जा खत्म कर दिया गया है, तो इसमें से किसी भी राज्य के पास जो है विशेष राज्य का दर्जा नहीं है। क्यों? पहले जम्मू कश्मीर के पास था, बट आपका सिलेबस चेंज नहीं हुआ है, तो सिलेबस चेंज नहीं हुआ है तो यहाँ पर आप समझ सकते हैं कि जम्मू कश्मीर के पास पहले था, अब जो है इसके पास भी नहीं है। नेक्स्ट आप देखेंगे इकतीस नंबर क्वेश्चन के द्वारा पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी स्थिति लोकतंत्र की सफलता के लिए सबसे आवश्यक है। लोकतंत्र में अगर आप कोई सफल होना चाहते हैं तो इसमें निम्नलिखित में से कौन सी स्थिति जो है आवश्यक होनी चाहिए। तो इकतीस का ए ऑप्शन आप याद रखेंगे जो है मजबूत जनमत, मजबूत जनमत होना चाहिए। जनमत मतलब जन मीन्स होता है लोग, लोगों का मत जो है मजबूत होना चाहिए, एक जैसा होना चाहिए, तब लोकतंत्र आगे बढ़ेगा। बत्तीस नंबर क्वेश्चन है, वर्तमान में नेपाल की शासन प्रणाली क्या है। तो यहाँ पर बत्तीस का जो सही आंसर होगा वो ये होगा, याद रखेंगे लोकतंत्र है वहाँ पर। ऐसा क्यों पूछा जा रहा है कि वर्तमान में नेपाल में जो है कौन सी प्रणाली है, अभी लोकतंत्र है, इसका मतलब इससे पहले क्या रहा होगा वहाँ पर राजतंत्र रहा होगा, ठीक है, याद रखिएगा दो हज़ार ईस्वी से पहले वहाँ पर राजतंत्र था। नेक्स्ट आप देखेंगे तैंतीस नंबर क्वेश्चन है कि भारतीय जनता पार्टी की स्थापना कब हुई। तो भारतीय जनता पार्टी का स्थापना यहाँ पर आपको बता दें कि तैंतीस का जो बी ऑप्शन है होगा उन्नीस सौ अस्सी में इसका हुआ था। नेक्स्ट आप देखेंगे चौंतीस नंबर क्वेश्चन है, पूछा जा रहा है कि भारतीय जनता पार्टी का चुनाव चिन्ह क्या है। तो भारतीय जनता जनता पार्टी का जो चुनाव चिन्ह है आप याद रखेंगे कि कमल का फूल है। इस तरह से आपका यह चैप्टर भी कंप्लीट होता है। अगले क्लास में हम लोग जो है चौथा चैप्टर क्या करेंगे, स्टार्ट करेंगे। आज के लिए इतना ही रखते हैं। आज का वीडियो कैसा लगा कमेंट के माध्यम से जरूर बताइए, और अगर अभी तक आप इस वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, साथ ही अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा। और अगर अभी तक आप इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं और इस वीडियो के नीचे अगर लाल रंग का सब्सक्राइब का बटन दिख रहा है तो उस पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। बगल में घंटी का निशान आएगा, उस पर क्लिक करके ऑल पर सेलेक्ट कर लीजिएगा, ताकि आगे आने वाले सभी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। और मैट्रिक बोर्ड एग्जाम के बेहतर तैयारी के लिए अगर अभी तक आप हमारे मोबाइल ऐप को डाउनलोड नहीं किए हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में यहाँ पर जो आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ से डाउनलोड कर लीजिएगा। बहुत सारे स्टूडेंट डिस्क्रिप्शन नहीं समझते तो आपको बता दें कि इस वीडियो के नीचे इसका जो नाम लिखा हुआ, वीडियो का टाइटल जो लिखा हुआ है, जैसे class twelve tenth social science important question, इस तरह से जो भी कुछ लिखा हुआ है उस पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स जो है खुल जाएगा। वहाँ पर आपको दोनों मोबाइल ऐप का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से डाउनलोड कर लीजिए। और जो लोग पहले से डाउनलोड करके रखे हैं तो उसको अपडेट कर लीजिएगा, काफ़ी महत्वपूर्ण ऐप है। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए और LGR Study देखते रहिए।